Kumar ji का सवाल है, पोस्ट ऑफिस में एनएससी मैच्योर हुआ है 4 लाख का, 5 साल के लिए कहाँ निवेश करना चाहिए?
प्लीज अनिल जी, एनएससी वापस मत करिएगा। एक तो टैक्सेबल इंटरेस्ट देता है और उसके ऊपर में भी एनएससी का इंटरेस्ट I think कुछ 735 या 715 ऐसा कुछ है, I am not exactly sure, नहीं सॉरी 685 शायद, हाँ 685 या समथिंग, 680 श्योर, 680। तो कुछ भी इंटरेस्ट रेट नहीं है वहां पर, वो भी पूरा टैक्सेबल। सो प्लीज एनएससी तो मत करिए। आप I am assuming कि आप government saving schemes, small saving schemes से वाकिफ हैं पूरी तरह से और आपको पैसा सेफ रखना है क्योंकि पोस्ट ऑफिस का मैच्योरिटी पैसा है, तो I am assuming कि डेट का पैसा आपको डेट में ही डालना होगा।
5 साल के लिए क्या डेट में अगर सेफ्टी कंसर्न भी है तो भी डेट में ही डालना चाहिए, क्योंकि टाइम फ्रेम है उनके पास ना?
I don't know, अगर आपका डेट का ही पैसा है तो मुझे नहीं पता कि आप क्या करना चाहते हैं।
अगर इक्विटी में डालना है, let me put it this way, अगर इक्विटी में डालना है 5 साल के लिए तो किस तरह के फंड में?
इंडेक्स फंड ले लीजिए और एक बैलेंस फंड ले लीजिए। I think Anil ji that should be good enough.
नाम भी बता दीजिए please।
Pru ICICI Nifty index fund आप वो कर सकते हैं, और बैलेंस्ड फंड में you can take Edelweiss balance advantage fund और you can take a Pru ICICI balance advantage fund.